एपी किड्स क्लीनिक बच्चों का स्पताले वम्ती का करण केंद्र डॉक्टर रोहिज जैन मानस भण के पास दमो हो शुभरंब संपूर बेवाहित परीधान बैंका बढ़ोदा के पास के स्टेशन रोड दमो हो एक बार अवश्य पधारे दमो जले के साथ प्रदेश के अनिस्थानों पर भी तीन माह से सिक्चकों को वेतन नहीं मिला है यही करण है कि अब लाग डाउन और अनलाग जैसे हालात में इन सिक्चकों के सामने परिशानिया खड़ी हो रही है नई प्रक्रिया के तहत आई तकनीकी खामी के कारण सिक्चकों को लगातार तीन माह से वेतन प्राप्त नहीं हुगा है यही वेतन नहीं मिलने के कारण एक महिला सिक्चक के एड़ोकेट पती के दोरा जहां पहले आतमदा कन्ने की चेतावनी दी गई तो वहीं समझा इसके बाद उन्होंने कोतवाली पहुँचकर ऐसा कुछ नहीं करने की बात कही साथी ततकाल सासन से सिक्चकों का वेतन दिये जाने की मांगी दमो कोतवाली पहुचे हाई कोट के एड़ोकेट अभैसरमा ने जानकारी देती हुगे बताया कि उनकी पत्नी सिक्चा विभाग में सिक्चका है ऐसे हालात में बे दमों में ही रहती है लेकिन उनको तीन माह से वेतन प्राप्त नहीं हुआ है यही कारण है कि तीन माह का वेतन सिक्षकों को नहीं मिलने से अब परेशानिया पैदा हो रही है इस बात से व्यथित होकर उनोंने वेतन नहीं मिलने के कारण इसका विरूद करने के लिए आतमदाग की चेताब नी दी थी वही सिक्षा बिवाग के अधिकारियों से बात्चीत के बाद उन्होंने आतमदाग नहीं करने का निर्ने लिया जिसकी जानकारी देने के लिए वेग कोतवाली पहुछे, उन्होंने बताया कि सासन को इस मामले पर सिग्रता के साथ खावियों को दूर करके सिक्षकों का वेतन रिलीज करना चाहिए जिससे उनको परेसानी ना हो, उनका यह भी कहना था कि सिक्षविवाग के लोगों से सरक यहां मेरी सवराल है लगों मेरी पत्वी जो है शिक्षव रिवाग में वर्ष का ध्यापक के पत्व कारेरत मारूताल स्कूल में पिछले तीन माह से शिक्षवों को वेतन नहीं मिला उसी के संबंद में पड़े विखित होके मैंने एक पत्र बियोस सब्सक्राइब को अपने वाट्सप के माध्यां से लिखा था उसमें मैंने उनको आत्मा दाह कि करने की भी बोली थी कि आप यदि कोई कारगर ने नहीं लेती हैं तो मैं आत्मा दाह भी कर सकता हूँ क्योंकि भाई साब आज से क्या मैं तो जब से सिक्षा विवाग में मैं भी पढ़ा हुआ हूँ वहीं से पढ़के सिक्षा प्राव की तो सिक्षक एक ऐसा है कि जिसको जाडू और पहुंचे कि वह सड़क में जाडू लगाना भर सेस रह गया बाकि उससे हम हर कार कराय जा लेकिन सबसे ज्यादा दुखी और प्रताड़त वही है आज की ते समय पे बेतन नहीं मिलेगा तो समय पर कैसे उनका गुजारा चलेगा अब हर सिक्षक के खुद के मकान तो है नहीं तो भाई वो सिक्षक भी है जिन जो किराय के मकान में रहते किराय माली को इतने देखे मेरा नहीं त़ कि अहीं है कि बेतन मान नहीं दिया गया है उनकी जारीकर दिधान जिस आपना परियार अच्छी से चला कि अब है अबेदन अबेदन खे पन continue ह मैं बूख के लोगा कि इसल्पर किस में एक पूदावी मैं ना Device कोदिश 다음에 आपने किस है कि श्यका दिया है को थ है तो यह बाद्शीत हुई कि अलेक्टर से मिलने जाये जाएगा तो मैंने मैंने उनको लिक्ते देतीया हैं कि मैंने को अतमधाहर नहीं करना है मैं कलेक्टर से मिलना है यह वो लिख़द मुच हा है तो मैंने देञेini शिग्रा ती शिग्र मकान बेचना है आपके सपनों का आशियाना जिसमें है दो शानदार बैडरूम एक खुपसूरत हॉल मॉट्यूलर कीचन कारपोच और डबल लेट बाथ बहुत ही कम कीमत में संपर्क करें 799-88-9842 पर कर दो दो